हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये 27 सितंबर से लेकर 3 अक्टूबर तक की आपकी Tarot रीडिंग्स हैं, Tarot प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली Tarot reading में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। तो चलिए Aquarius, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं eight of pentacles and mountain road. और ये कार्ड्स कहते हैं कि इस वीक इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में आप जो भी काम कर रहे हैं, जिस भी एक्टिविटी में इन्वॉल्व हैं, आप बहुत ज़्यादा डिवोशन, बहुत ज़्यादा डेडिकेशन के साथ अपना काम कर रहे हैं। बहुत सारे चांसेस हैं कि इस वीक आपके माइंड में सिर्फ़ और सिर्फ अपना गोल, अपना मकसद ही रह रहा है और उसी के ऊपर पूरे फोकस, पूरे कंसंट्रेशन के साथ अगेन मैं कहूँगी कि आप बहुत डेडिकेटेडली काम कर रहे हैं। कुछ लोगों के लिए लिटरली हो सकता है कि एक वर्कोहॉलिक वाली एनर्जीज़ हैं जहाँ पे सिर्फ़ और सिर्फ काम, काम, काम ही आपके मन में चल रहा है और वही आप कर भी रहे हैं। जब आप you know again मैं कहूँगी कि फ़िज़िकली काम नहीं कर रहे होते हैं, तब आपके माइंड में भी आपका गोल, आपका मकसद, आपका काम ही रहता है। इतना ज़्यादा कि इस वीक कुछ Aquarius के लव्ड वंस थोड़े से इरिटेट, थोड़े से फ्रस्ट्रेट भी हो सकते हैं, क्योंकि आप Aquarius उनके लिए टाइम ही नहीं निकाल पा रहे हैं। उनके साथ होते हुए भी हो सकता है कुछ Aquarius सिर्फ अपनी प्रोफेशनल लाइफ, सिर्फ अपने करियर के बारे में ही सोच रहे हैं। और कहीं देखिए, जब हम ऐसी एनर्जीज़ में होते हैं Aquarius, तो हमारा गोल अचीव करने से हमें कोई भी नहीं रोक सकता है। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी दिख रहा है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि इस वीक ही आपको पॉजिटिव आउटकम मिल रहा है, इस वीक ही आपको आपके हार्डवर्क का एक रिवॉर्ड मिल रहा है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि नियर फ्यूचर में आपको इसी से ही रिलेटेड सक्सेस मिल रहा है। तो देखिए, जो भी हो, सक्सेस डेफिनेटली आपको मिलेगा इस हार्डवर्क का।
और देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि अपने करियर, अपनी प्रोफेशनल लाइफ से रिलेटेड आप और नॉलेज गेन करना चाह रहे हैं और ज़्यादा अपनी स्किल्स को अपडेट करना चाह रहे हैं और इसी से ही रिलेटेड अगेन मैं कहूँगी आप और पढ़ाई कर रहे हैं, आप कहीं अगेन ट्रेनिंग ले रहे हैं, वर्कशॉप सेमिनार अटेंड कर रहे हैं। और देखिए एट ऑफ पेंटिकल्स के नीचे माउंटेन रोड का कार्ड कहता है you are on the road to success. तो देखिए जो मैंने आपको अभी कहा वही ये कार्ड भी कंफर्म कर रहा है कि जिस तरीके से आप काम कर रहे हैं डेफिनेटली आपको सक्सेस मिलेगा। लेकिन देखिए Aquarius मैं आपको यही कहूँगी कि life is all about balance. कभी-कभी हम अपने प्रोफेशनल फ्रंट पे इतना ज़्यादा फोकस करते हैं कि बाकी चीज़ों को इग्नोर करते हैं और कहीं देखिए प्रोफेशनल फ्रंट में हमें सक्सेस भी मिल जाता है लेकिन बाकी चीज़ें छूट जाती हैं और इस चीज़ की रियलाइजेशन हमें काफ़ी आगे जाके होती है जब ये चीज़ें हमसे छूट जाती हैं। एक बहुत ही खूबसूरत लड़की ने मुझसे रीडिंग ली थी तो वो मुझे अपना एक्सपीरियंस बता रही थी। बोलती हैं मैम मैंने सोचा था marriages are made in heaven, तो इसलिए you know बहुत सारे लोग मुझे प्रपोज़ करते थे, बहुत सारे लोग मुझ में इंटरेस्टेड थे, लेकिन मैंने सिर्फ अपनी प्रोफेशनल लाइफ पे फोकस किया, सबको मना करा और मुझे लगा कि बस मैं अपना काम पहले इस्टेब्लिश कर लूँ, शादी तो हो ही जाएगी। और अब वो थर्टी वन ईयर्स की हो गई हैं और कहीं you know professional life में तो बहुत अच्छा कर रही हैं, लेकिन शादी के लिए थोड़े से इश्यूज़ हो रहे हैं, मसले हो रहे हैं। और जब वो FEBOOK पे उन लोगों को देखती हैं जिन्होंने उनको प्रपोज़ किया और you know again जब वो देखती हैं कि कितने वो लोग खुश हैं अपने पार्टनर्स के साथ, तो कहीं ना कहीं मन में आता है कि काश you know एक बैलेंस मेंटेन करा होता तो ज़्यादा बेहतर है। और मैं भी आपको यही कहूँगी Aquarius कि आप अपने काम पे फोकस करें, लेकिन life is all about balance, तो कहीं बैलेंस इन द प्रोसेस में आप ना ख़राब करें। और ये सिर्फ मैंने आपको एग्जाम्पल बताया है, सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस हो सकती हैं, सबके लिए different you know again circumstances हो सकते हैं। जो भी हो अगेन मैं कहूँगी कि आप बैलेंस तरीके से ही करें। कहीं वर्क लाइफ बैलेंस बहुत इंपॉर्टेंट भी होता है। कई बारी लोग अपनी हेल्थ को इग्नोर करते हैं, कई बारी लोग अगेन मैं कहूँगी एक स्ट्रेस, एक एंग्जाइटी भी इस वजह से क्रिएट करते हैं। तो देखिए गोल पे फोकस करना अगेन बहुत अच्छी बात है, अपने मकसद के लिए डेडिकेटेड होना बहुत अच्छी बात है, लेकिन too much of anything is bad, चाहे वो कितनी भी अच्छी चीज़ हो। तो फिर से मैं कहूँगी कि इस चीज़ का आप इस वीक ज़रूर ख्याल रखें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं three of wands reverse and dogs. और देखिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि इस वीक you know किसी चीज़ का इंतज़ार आपको रह सकता है। और देखिए ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए ये इंतज़ार डिफ़र कर सकता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी फ़ोन कॉल का आप इंतज़ार कर रहे हैं, कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि किसी इंसान का इंतज़ार कर रहे हैं, कुछ लोगों के लिए हो सकता है आप ट्रैवल करना चाहते हैं और उसी से ही रिलेटेड किसी चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं, कुछ लोगों के लिए हो सकता है किसी न्यूज़ का आप इंतज़ार कर रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि एक वेटिंग एंड अलाउइंग वाली एनर्जीज़ दिख रही हैं। और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप लॉन्ग टर्म की प्लानिंग करना चाह रहे हैं, आप अपने फ्यूचर पे फोकस करना चाह रहे हैं, लेकिन करंट सिचुएशंस में आप इतने उलझे हुए हैं कि आप फ्यूचर के बारे में नहीं सोच पा रहे हैं, कहीं आप लॉन्ग टर्म प्लानिंग नहीं कर पा रहे हैं और कहीं देखिए इसी वजह से या अदरवाइज़ भी एक अकेलापन आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और नीचे देखिए डॉग्स का कार्ड कहता है गेटिंग टुगेदर विथ फ्रेंड्स। तो देखिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप सिर्फ और सिर्फ अपने वर्क पे फोकस कर रहे हैं, बहुत डेडिकेशन के साथ काम करते हुए दिख रहे हैं और पर्सनल फ्रंट में एक अकेलापन रहता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पे देखिए डॉग्स का कार्ड एक दो चीज़ें कहता है। कुछ Aquarius के लिए हो सकता है कि आप अपने काम पे फोकस कर रहे हैं, लेकिन कहीं you know एक कोना आपके माइंड का अपने फ्रेंड्स के साथ कनेक्ट भी करना चाहता है। कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आप अपने फ्रेंड्स से मिल रहे हैं, लेकिन उनके साथ होते हुए भी वो कनेक्शन आप नहीं महसूस कर रहे हैं। उनके साथ होते हुए भी किसी चीज़ का इंतज़ार बैक ऑफ the mind में है। उनके साथ होते हुए भी कहीं you know किसी लेवल पे एक मिसिंग फीलिंग है, एक अकेलापन है। और कहीं देखिए कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि आपके फ्रेंड्स आपसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं और आप शायद you know इतने इंटरेस्टेड नहीं हैं। फिर से मैं कहूँगी कि ये जनरल रीडिंग है तो थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफ़र कर सकता है। और देखिए जो भी हो Aquarius, बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस वीक आप अपनी एनर्जीज़ को बेटर करें, एक एंथुजियाज़म, एक एक्साइटमेंट लेकर आएँ और कहीं वर्क लाइफ बैलेंस भी ज़रूर आप मेंटेन करें। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए कार्ड है चेंज your focus. तो देखिए बहुत ही क्लियरली ये कार्ड कहता है कि इस वीक हो सकता है कि आप उन चीज़ों पे फोकस करें जो आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं, जो किसी लेवल पे आपको परेशान कर रही हैं, जो कहीं you know again मैं कहूँगी कि एक नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड लेकर आ रही हैं। और देखिए यहाँ पे पर्सनल फ्रंट के लिए थ्री ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स के कार्ड में हमने देखा भी आप एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं, कहीं you know किसी चीज़ का आप इंतज़ार कर रहे हैं। तो देखिए Aquarius बहुत इंपॉर्टेंट है। अगेन मैं कहूँगी कि आप उन चीज़ों पे अपना फोकस शिफ्ट करें जो आपकी लाइफ में ब्यूटीफुल हैं, जो अच्छी हैं, जो एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड आपकी लाइफ में ला रही हैं।
देखिए, हम सबकी ही लाइफ में कुछ अच्छी चीज़ें हैं, कुछ बुरी चीज़ें हैं, और जब हम बुरी चीज़ों पे फोकस करते हैं, यानी कि जो चीज़ें हमारे हिसाब से नहीं चल रही हैं, तो जाहिर सी बात है हम परेशान होते हैं। और जब हम अपना फोकस शिफ्ट करते हैं तो कहीं you know एक बेटर एनर्जीज़ लेकर आते हैं और फिर एक बेटर एनर्जीज़ यूनिवर्स से भी अट्रैक्ट करते हैं। और देखिए, कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जिसकी लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं है। कुछ ना कुछ तो हम सबकी लाइफ में अच्छा है और कुछ ना कुछ हम सबकी ही लाइफ में हमारे हिसाब से नहीं चल रहा है। तो फिर से देखिए, जिस पे फोकस करेंगे वैसा ही महसूस करेंगे और वैसा ही अट्रैक्ट भी करेंगे। और इसीलिए शायद यहाँ पे चेंज your focus का कार्ड आपको कह रहा है कि आप पॉजिटिव चीज़ों पे फोकस करें, जो चीज़ें ब्यूटीफुल हैं, जो चीज़ें आपके हिसाब से चल रही हैं, आप उन पे फोकस करें। और देखिए, एक और चीज़ यहाँ पे कहना चाहूँगी Aquarius, टाइम बहुत ही फ्लेक्सिबल होता है। जब हम किसी का इंतज़ार करते हैं तो बहुत लंबा हो जाता है, जब अच्छे पल होते हैं तो बहुत छोटा हो जाता है। और इस वीक आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि इस you know time को आप लंबा करें या छोटा करें। अगर आप थोड़ा सा वर्क लाइफ बैलेंस मेंटेन करते हैं, आप थोड़ा सा एक फ़न एक्साइटमेंट अपनी लाइफ में लेकर आते हैं, आप थोड़ा सा ब्यूटीफुल चीज़ों पे जो आपकी लाइफ में है उन पे फोकस करते हैं, तो यकीन माने इस टाइम को आप छोटा भी कर सकते हैं, या मैं कहूँगी कि आप इस टाइम को छोटा कर पाएंगे। और देखिए, अगेन ऐसा करते हैं तो इस वीक की एनर्जीज़ को भी आप काफ़ी बेहतर कर पाएंगे। एंड एस्ट्रोलॉजी से आप लोगों के लिए the moon का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।